तो भाई आपने bad newz देखा?
हाँ देखा मैंने, ट्रेलर भी देखा और फिल्म भी देखी।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत एंटरटेनर मूवी है।
बहुत अच्छी मूवी।
अच्छा, तो फिल्म में किसकी एक्टिंग आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई?
Vicky sir, Ammy Virk sir भी अच्छे हैं, बट विक्की सर भी मतलब अमेजिंग थे।
अच्छा
बिल्कुल, Vicky Kaushal is the best.
मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था टू बी वेरी ऑनेस्ट कि तृप्ति के साथ में वो ऐसी चीज़ मिलेगी, बट uh, बहुत अच्छी मिल गई थी
तो जैसे कि मूवी की कहानी है कि एक बच्चे के दो बाप, तो आपको लग रहा है कि ये रियल लाइफ में हो सकता है कि सिर्फ एक फिल्म बनाने के लिए बना दिया है?
जो कि चीज़ हुई है, मतलब होती है, ऐसा हुआ है।
अरे यार, एक बच्चे के दो बाप, लेकिन इन्होंने बना दिया, अच्छा है। जब इन्होंने बना दिया तो हो सकता है।
अच्छा, तो अगर आपको चूज़ करना हो Good Newzz के कंपैरिजन में bad newz कैसा था?
दोनों दोनों मैं इक्वल रेटिंग दूंगा।
सी, अक्षय कुमार की कॉमिक टाइमिंग पे हम लोग ऐसे ये नहीं करना चाहिए, लेकिन दोनों ही मूवीज़ अपनी जगह पे बेटर है।
दोनों भी अपने अपने जगह पे एक्चुअली अलग थे, बट bad newz थोड़ा सा मेरे को ज़्यादा अच्छी लगी।
रिलीज हो चुकी है और उस फिल्म ने एक दिन में आठ करोड़ का कलेक्शन किया है और लोगों को ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है। तो मैं आ चुका हूँ लोगों से पूछने के लिए कि उनको ये फिल्म कैसी लगी और ये फिल्म bad newz सौ करोड़ के क्लब में शामिल हो पाएगी या नहीं। सो चलिए बात करते हैं। तो भाई आपने bad newz देखा,
हाँ देखा मैंने, ट्रेलर भी देखा और फिल्म भी देखी।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत एंटरटेनर मूवी है। फुल ऑन इसमें बस जो क्रिएट किया गया है वो सच है।
यस, बहुत अच्छी लगी।
कैसी लगी आपको?
जी सर, देखी मैंने, बहुत अच्छी मूवी।
तो कैसी लगी आपको bad newz? अच्छा, तो कैसी लगी फिल्म आपको?
मुझे अच्छी लगी, मज़ा आया। अच्छी अच्छी कॉमेडी है।
उसके जो कॉमेडी है बहुत काफ़ी हिलेरियस कॉमेडी है उसमें, बहुत अच्छा लगा।
तो सर मूवी मूवी में ऐसा क्या था जो आपको बेहद पसंद आया?
और एमी विर्क पाजी, एमी पाजी
तो आपको एमी पाजी की एक्टिंग बहुत पसंद आई?
बहुत शानदार। अभी पंजाबी फिल्मों से बॉलीवुड की तरफ आ रहे हैं तो काफ़ी अच्छा काम है उनका।
अच्छा, तो फिल्म में किसकी एक्टिंग आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई?
Vicky sir, Ammy Virk sir भी अच्छे हैं, बट विक्की सर भी मतलब अमेजिंग थे।
अच्छा,
बिल्कुल, Vicky Kaushal is the best.
Uh, मुझे एक्टिंग विकी कौशल की बहुत अच्छी लगी। उसके जो टाइमिंग्स थे, पंच थे, जो एक्सप्रेशंस दिए थे वो बहुत अच्छे लगे। तो काफ़ी लाइक आप देख सकते हैं कि उसके जो पंचेज है लाइक अलग ही uh, ये दिया था उन्होंने काफ़ी। और uh, जिस जिस तरह वो लेके चलते वो हमेशा से वैसे ही रहते, तो वो जो सारे पंचेज हो काफ़ी वो बहुत अच्छे लगे मेरे को।
तीनों एक्टर जब एक साथ स्क्रीन पर आ रहे थे तो उनकी केमिस्ट्री कैसी लग रही थी?
अच्छी लग रही थी वैसे तो।
हाँ
आ, मतलब पहली बार ही देखा था तो अच्छी लग रही है अभी तो।
हाँ,
अब पता नहीं तीसरा पार्ट आएगा नहीं आएगा। Good Newzz का मतलब एक तरीके से सीक्वल ही बोल सकते हैं अपन, बट हाँ हालांकि स्टोरी अलग है थोड़ी बहुत, but it is a very good film.
हाँ हाँ हाँ, Okay.
Chemistry okay थी यार। अ, अभी तृप्ति डिमरी की वो हम लोग अभी देख रहे हैं रिसेंटली, उनकी पहली मूवी जो आई थी उससे अभी वो बहुत ग्रो कर चुकी है।
आ, बहुत अच्छी लगी तीनों साथ में जैसे रहते वो तीनों के साथ में जो मेरे को मिला, जो एक ये मिला वो अच्छा लगा था। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था टू बी वेरी ऑनेस्ट कि तृप्ति के साथ में वो ऐसी चीज़ मिलेगी, बट बहुत अच्छी मिल गई थी।
तो अगर बात की जाए bad newz की, तो bad newz में आप एक ऐसा क्या था जो आपको बेहद पसंद आया?
शायद कैमियो था अनन्या पांडे का।
अनन्या पांडे का कैमियो आपको पसंद आया? बट सर वो तो बहुत छोटा कैमियो था।
हाँ वो ठीक है, वो अच्छा लगा एक मतलब एक तरीके से एक आप स्टार को लेके आए ना वहाँ पर, पता नहीं था ना फिर वो आएगी या नहीं आएगी, तो एकदम से आई।
हाँ हाँ सही बात। ओके, तो जैसे कि मूवी की कहानी है कि एक बच्चे के दो बाप, तो आपको लग रहा है कि ये रियल लाइफ में हो सकता है कि सिर्फ एक फिल्म बनाने के लिए बना दिया है?
नहीं, मैंने इसका थोड़ा research किया था पहले। <laughs> I forgot the actual word scientifically, क्योंकि मैंने थोड़ा research किया था उस पर। ये बहुत रेयर केस है, बहुत रेयर केस है, जो कभी मुझे पता नहीं था। एक्चुअली फिल्म के टीजर के बाद ही मेरे को पता चला, तो मैंने उसको थोड़ा research किया था, क्योंकि चीज़ हुई है, मतलब होती है, ऐसा हुआ है।
अरे यार, एक बच्चे के दो बाप तो क्या, लेकिन इन्होंने बना दिया, अच्छा है। जब इन्होंने बना दिया तो हो सकता है। तो साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि बहुत कुछ हो रहा है, तो कोई बड़ी बात नहीं है एक बच्चे के दो बाप भी होना। तो हाँ, हो सकता है। अच्छी फिल्म है ये, एंटरटेनमेंट के लिए बहुत अच्छी है, कॉमेडी बहुत अच्छी है फिल्म में। तो सबसे यही कहना चाहूँगा कि जाइए ज़रूर देखिए मूवी।
तो सर एमी पाजी ने तिरासी में भी काम किया था और भी बहुत सारी मूवीज़ में काम किया था, तो उसके कंपैरिजन में bad newz में कैसा लगा आपको?
बाकियों में से
क्योंकि तिरासी में रणवीर सिंह लीड थे, बट इसमें ये भी लीड है, तो उस पर आप क्या कहोगे?
वही कहना चाहता हूँ कि जो बाकी फिल्म्स थी उनमें से सबसे जो बड़ा किरदार है मेरे ख्याल से इसी फिल्म में है। और एमी पाजी ने बहुत अच्छा निभाया है। उनकी हर फिल्म अच्छी होती है यार, हम देखते आ रहे काफ़ी टाइम से, जितनी भी पंजाबी मूवीज़ है अच्छा काम करते हैं एमी पाजी।
तो अच्छा, तो अगर आपको चूज़ करना हो Good Newzz के कंपैरिजन में bad newz कैसा था?
दोनों दोनों मैं इक्वल रेटिंग दूंगा।
सी अक्षय कुमार की कॉमिक टाइमिंग पे हम लोग ऐसे ये नहीं करना चाहिए, लेकिन दोनों ही मूवीज़ अपनी जगह पे बेटर है। ओके
दोनों भी अपने अपने जगह पे एक्चुअली अलग थे, बट bad newz थोड़ा सा मेरे को ज़्यादा अच्छी लगी, तो मैं रिकमेंड कर सकता हूँ कि किसी को भी देख।
तो जैसे कि bad newz ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया, एक दिन में आठ से ज़्यादा करोड़ का कलेक्शन किया है, तो आपको लग रहा है कि ये फिल्म हंड्रेड करोड़ के क्लब में एंट्री मारेगी?
यार अभी तो मैं कुछ कह नहीं सकता, बट हो सकता है मार जाए, पता नहीं है ना ये चीज़ मैं कैसे प्रेडिक्ट करूँ।
हाँ।
डेफिनेटली यार, विकी कौशल की कैपेसिटी, उसकी एक्टिंग स्किल्स और उसका जो क्राउड पुलिंग ये है, उसको हम लोग ये नहीं कर सकते। वो बहुत बेटर एक्टर है। और जो डायरेक्टर भी है, जो गो गोवा गॉन के एक्टर्स है, जो तीनों एक्टर्स है डायरेक्टर टर्न हो चुके हैं, वो लोग बहुत सही काम कर रहे
बिल्कुल हो सकता है, कॉमेडी अच्छी है और तीनों एक्टर ही अच्छे हैं उसमें, और अच्छी जाएगी मूवी।
तो अब मूवी को आउट ऑफ फाइव कितने स्टार दोगे?
हैं। Three point five.
I give four.
Four.
तो गाइज अगर आपने bad newz देखा है तो हमें कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको फिल्म कैसी लगी, बट अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाओ और फिल्म देखो। So hope you like this video and if you do please like share and subscribe to our channel.